नमच कारचरहट के इंदिमाब सभी का स्वागत है। ये जानने का दिकार हो जाता है कि उन्हें क्या तकलीफ है। अगर अपनी पतनी से ये एक चीज मांगता है तो पतनी को इसे देने में शर्व नहीं करनी चाहिए पतनी को ये चीज पती को दे देनी चाहिए और इसे देने बिल्कुल भी इनकार ना करें आचारे चाड़क के कहते हैं कि पती पतनी में अगर प्रेम ना हो तो वह परिवार सूखे पत्तों की तरफ बिखर जाता है और जिस पती पतनी में अगर प्रेम हो तो वह इस घर श्वर्ग हो जाता है पती अगर उदास हो तो इसका मतलब ये नहीं कि पतनी अपना मूँ फेद ले बलकि पतनी को जानना चाहिए कि उन्हें आप से क्या चाहिए माना जाता है कि पती को अगर घर में खुशियां ना मिले तो वह वो इस खुशिय को बाहर तलास करता है लेकिन अगर आप चाहती है कि आपके साथ ऐसी नौबत कभी ना आए आपके परिवार में दरार कभी ना आए तो पतनी का या दिकार हो जाता है कि पती को प्यार देने में बिल्कुल भी शर्म ना करें पती अगर आपसे प्यार मांगता है तो इसे देने में कभी भी इंकार नहीं करना चाहिए क्योंकि जिस पती पतनी में प्रेम होता है वह घर स्वर्ग के समान होता है और धीरे धीरे घर में खुशियां आ जाती है इसलिए पती अगर पत्नी से प्यार मांगे तो पत्नी का अधिकार हो जाता है कि उसकी इच्छा जरूर पूरी करे इसके बाद आप देखेंगे कि आपके घर में डेर सारी खुशियां आ जाएंगी बलकि आप दोनों के बीच प्यार बर्दा चला जाएगा इसलिए पती पत्नी को हमीज़ा प्यार से रहना चाहिए और एक दूसरे के ज्छाओं के पूरती जरूर करने चाहिए तो उमीद है कि वीडियो आपको अच्छे लगी होगी यह वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को जरूर शेयर कर दें लाइक कर दें और यदि चैनल को अपने अभी देख सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जूरू दबादें धन्यवाद